वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का studyforcivilservices में। ये है हमारी ज्योग्राफी क्लास जिसमें आज हम चर्चा करेंगे सौर मंडल के अति महत्वपूर्ण ग्रह जिसका नाम है बृहस्पति। आज की वीडियो में बृहस्पति और शनि के बारे में स्पेशली चर्चा होगी, ठीक है। इससे पहले जो है हमने मंगल के बारे में डिस्कस किया था। तो चलिए बिना किसी देरी के इसको हम शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए और वीडियो को शेयर भी करिए, ठीक है, अपने यार दोस्तों के साथ। <clears throat> तो चलिए देखते हैं इसको। आज बात होगी जरा जुपिटर के बारे में, बृहस्पति के बारे में, ठीक है। देखो पहला पॉइंट, सबसे पहले तो कुछ बेसिक चीज़ें जो मैं आपको बता दूं कि बृहस्पति जो है हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, सब लोग ये बात जानते हैं। हमारे सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति, ठीक है। अच्छा, कुछ लोग ये भी कहते हैं कि बृहस्पति एक्चुअल में ग्रह नहीं थे। बृहस्पति क्या है? बृहस्पति एक तारा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें ग्रहों वाली जो विशेषताएं होती हैं वो सामान्य रूप से नहीं पाई जाती हैं, थोड़ा सा अलग है। इसीलिए बृहस्पति को हम लोग बोलते हैं नियर स्टार। क्या बोलते हैं? नियर स्टार। हालांकि पूरा स्टार नहीं है, ना ही पूरा ग्रह है, बीच की स्थिति में है, इसीलिए इसको तारे जैसा ग्रह कहा जाता है, ध्यान रखना। <clears throat> इसके अतिरिक्त बृहस्पति अपने अक्ष पर सौर मंडल में सबसे तेज घूमने वाला ग्रह है, यानी अपनी धुरी पर। ये अपनी धुरी पर साथियों 9 घंटे और 55 मिनट में ही पूरा चक्कर लगा लेता है, यानी बहुत तेज घूम रहा है। आप सोचो कि हमारी जो धरती है ये घूमने में 24 घंटे लेती है, <clears throat> लेकिन ये 10 घंटे में ही पूरा चक्कर लगा लेता है। वो 10 घंटे में नहीं बल्कि 9 घंटे 55 मिनट में। तो इससे आप आइडिया लगाओ कि कितना ज़्यादा ये तेज अपनी धुरी पर <clears throat> घूम रहा है। साथियों गला थोड़ा ख़राब है तो मैनेज करिएगा। अब देखो बृहस्पति के <clears throat> अगर हम उपग्रह देखें तो उपग्रह जो है साथियों इसके 79 है आज की डेट में, ठीक है। हाँ, और भी जैसे इसके अब जो उपग्रह हैं उनके बहुत सारे नाम हैं, वो नाम हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कि बृहस्पति का जो उपग्रह है जिसका नाम है गैनीमीड, ये सबसे बड़ा उपग्रह है हमारे सौरमंडल का। सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, वो है मंगल का। लेकिन अगर पूछे सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह किस ग्रह का है तो आपका जवाब आएगा बृहस्पति का, ठीक है। और एक चीज़ और समझ लो, बृहस्पति को क्या बोलते हैं हम लोग? बृहस्पति को बोलते हैं लघु सौर तंत्र। क्यों बोलते हैं जरा ये मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ क्यों कहा जाता है। देखो भाई, सौर तंत्र बनाने के लिए क्या चाहिए आपको? चाहिए एक तारा और तारे के चारों ओर घूमने वाले आकाशीय पिंड जिन्हें हम बोलते हैं ग्रह, ठीक है। अब सूर्य एक तारा है, सूर्य के चारों ओर ये ग्रह घूम रहे हैं तो सौरमंडल है। ऐसी ही कुछ स्थिति साथियों बनती है बृहस्पति के संदर्भ में, ठीक है। <clears throat> जैसे बृहस्पति को आप देखो, तो बृहस्पति को मैंने बताया कि ना तो पूरी तरह से तारा है ना ग्रह, बीच का है, तो ये मान लीजिए ये एक तारे के रूप में कार्य कर रहा है। और आप देखो इसके चारों ओर कौन घूम रहे हैं, इसके उनासी उपग्रह है जो इसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। तो बिल्कुल एक ऐसा आपको दिखेगा जैसा एक मिनी सोलर सिस्टम हो, है ना। तो इसीलिए इसको बोला जाता है एक लघु सौर तंत्र। इंपॉर्टेंट बात है, ध्यान रखना। बृहस्पति के वलयों की खोज सर्वप्रथम सत्रह सौ नवासी में वॉयजर वन स्पेस प्रोब ने की थी। इन वलयों को जेवियन वलय कहा जाता है, बेसिकली छल्ले हैं, है ना, लेकिन ये छल्ले वैसे नहीं है जैसे शनि के पास है, थोड़ा सा अलग है। आगे देखो, <clears throat> बृहस्पति के तेज घूमने की वजह से एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है तथा इसके पास स्वयं की रेडियो ऊर्जा होती है, इसीलिए यह तारा एवं ग्रह दोनों के गुण प्रदर्शित करता है। मैंने आपको ऊपर बताया ना, वही चीज़ है। बृहस्पति के वायुमंडल में मुख्यतः हाइड्रोजन और हीलियम गैस पाई जाती है तथा अल्प मात्रा में मीथेन और अमोनिया का भी प्रमाण मिलता है। बृहस्पति का वायुमंडलीय दाब पृथ्वी के वायुमंडलीय दाब की तुलना में बहुत अधिक है। बृहस्पति के जो चंद्रमा है वो है यूरोपा। बृहस्पति के चंद्रमा यूरोपा पर वायजर अभियान से प्राप्त संकेतों के अनुसार यूरोपा की सतह पृथ्वी, पृथ्वी की सतह पर स्थित बर्फीले समुद्रों की भांति दिखाई देती है, यानी उससे मिलती जुलती है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं जरा शनि के बारे में। अगला ग्रह शनि। तो पहले तो शनि के बारे में बेसिक जानकारी है, ठीक है, इसको देख लो, है ना, पेपर वेपर में ये इतना ज़्यादा नहीं आती है, बस सामान्य जानकारी है एनसीईआरटी की, तो यहाँ पर वो मेंशन की गई है। सूर्य से दूरी कितनी है, अक्षीय झुकाव कितना है, घूर्णन गति कितनी है, ये सब जानकारी है। ठीक है, सूर्य की परिक्रमा करने में कितना समय लगता है, तो यहाँ देख लो, ये पेपर पूछ लेता है कभी कभार, साढ़े उनतीस साल लगते हैं। ठीक है, उपग्रह कितने हैं, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो ध्यान रखना, 82। और वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा उपग्रह इसी के पास है। तापमान ऑब्वियस बात है कम होगा क्योंकि सूर्य से काफ़ी दूर है। और इसका जो वायुमंडल है उसमें क्या क्या मिलेगा आपको, हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन, अमोनिया इत्यादि मिलेगा। इसके अलावा जो है इसके जो है वलय भी हैं वो हैं सात। मैं आपको बता दूं अब सात नहीं है, अब इनकी संख्या बढ़ चुकी है, अब इसके वलय कितने हैं, आठ। अभी कुछ साल पहले ही इसका आठवां जो है छल्ला खोजा गया है, तो आज के समय में इसके छल्लों की संख्या है साथियों <clears throat> सात, मतलब आठ सॉरी। कुछ और बेसिक फैक्ट हैं जिन्हें आप देख लो, जैसे शनि सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, बिल्कुल सही बात है, सबसे बड़ा है बृहस्पति, और बृहस्पति के जस्ट बाद आपको मिलेगा शनि, यानी दूसरा सबसे बड़ा। इसके अलावा टाइटन शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है, ध्यान रखना टाइटन। ये टाइटन वही थैनोस वाला है, थैनोस भी कहाँ से आया था, टाइटन से आया था, है ना। आप लोगों ने अगर देखी एवेंजर एंड गेम तो आपको पता होगा कि थैनोस भी साथियों कहाँ से आया है, टाइटन से ही आया है। शनि का दूसरा सबसे सबसे बड़ा उपग्रह रिया है, ठीक है। फिर है इयोपेट्स, <clears throat> डियोन, टेथिस, ठीक है, ये सब जो है अन्य भी इसके उपग्रहों के नाम है, देख लो बस, ज़्यादा कुछ नहीं है।
शनि को गैसों का गोला तथा गैलेक्सी समान ग्रह कहा जाता है, गैलेक्सी लाइक प्लेनेट, क्योंकि इसके चारों ओर छल्ले हैं इसलिए। शनि ग्रह की सबसे बड़ी विशेषता इसके मध्य रेखा के चारों ओर पूर्ण विकसित वलय यानी छल्लों का होना है। शनि के अतिरिक्त बृहस्पति और वरुण में भी वलय के संकेत प्राप्त हुए हैं। अगर आप धरती से देखोगे तो शनि आपको कैसा दिखेगा? हल्के पीले रंग का, ठीक है। और लास्ट पॉइंट है इसमें, शनि ग्रह का चुंबकीय क्षेत्र पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र की तुलना में 578 गुना अधिक है, यानी ज़्यादा है। तो साथियों ये हुआ आज का हमारा छोटा सा वीडियो जिसमें हमने बात करी बृहस्पति और शनि की, ठीक है। अगर साथियों आप इस पीडीएफ को प्राप्त करना चाहते हैं जिससे मैं पढ़ा रहा हूँ या जिससे आप पढ़ रहे हैं, तो आप इन दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, ठीक है, और इसके माध्यम से आप इस पीडीएफ को प्राप्त कर पाएंगे। ये पीडीएफ हम देते हैं अपने पेड ग्रुप में, जो हमारे पेड ग्रुप के मेंबर्स हैं उनको, ठीक है। तो अगर आप हमसे जुड़ते हैं तो आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।